श्रीमाँ सारदादेवी के जीवन की कुछ घटनाओं का संकलन। जयराम बाटी में श्री माँ के घर की दो गायों की देखभाल जो लड़का करता था, उसका नाम गोविंद था। नौ दस वर्ष के इस लड़के के सिर पर से इतनी कम उम्र में ही माँ बाप का साया उठ गया था तथा बहुत दुखों के बीच वह बड़ा हुआ था। कोई उसे चरवाहा कहता तो कोई उसे ग्वाला कहता। कामकाज अच्छा करता है एवं श्री माँ की स्नेह छाया में जयराम बाटी में बहुत अच्छी तरह रहता है। एक बार उसे भयंकर खुजली की बीमारी हुई। दवा की व्यवस्था हुई, पर ठीक नहीं हुआ। एक दिन रात में गोविंद को बहुत दर्द हुआ। खुजली की यंत्रणा से असहाय बालक रोने लगा। अगले दिन भोर होते ही श्री माँ उसे घर के भीतर ले आई। फिर अपने हाथों से सिल लोढ़े पर नीम के पत्ते और हल्दी पीसने लगी। विस्मित गोविंद श्री माँ के पास ही खड़ा था। श्री माँ थोड़ा थोड़ा कर पीसती और गोविंद के हाथ में देकर बताती कि उसे वहाँ कैसे लगाए। श्री माँ के मुख पर था गहन स्नेह और मातृहीन बालक के मुख पर थी तृप्ति। दोनों का चेहरा देख और बातें सुनकर कौन कहता कि वह उनका अपना बेटा नहीं है। श्री माँ के यत्न से कुछ ही दिनों में गोविंद स्वस्थ हो गया।